सब्सक्राइब करें Filmy Girlfriend को बेहतरीन मूवीज देखने के लिए। yodha movie की स्टार्टिंग में हमें पता लगता है कि मूवी में सिद्धार्थ का नाम अरुण है और उनके फादर रोनित रॉय एक आर्मी ऑफिसर है। अरुण के फादर एक काफी काबिल ऑफिसर होते हैं एंड इसीलिए वो कई सारे काबिल सोल्जर्स को मिलाकर एक टीम फॉर्म करते हैं और उस टास्क फोर्स को नाम दिया जाता है yodha. उनके फादर yodha टीम में रहने के दौरान काफी सारे मिशंस करते हैं, लेकिन फिर एक मिशन के अंदर ही उनके फादर को गोली लग जाती है, जिसकी वजह से उनके फादर की डेथ हो जाती है। अपने फादर के जाने के बाद वो एक कसम खाता है कि एक दिन वो भी अपने फादर जैसा एक काबिल सोल्जर बनेगा और वो भी yodha टीम के अंदर ज्वाइन होगा। इसके अगले सीन में हम ये देखते हैं कि काफी टाइम बीत चुका है और अब वो आर्मी ऑफिसर हैं। आगे हम ये देखते हैं कि पूरी yodha टीम को एक मिशन पर भेजा जाता है, जहां इनका मिशन ये होता है कि इन्हें इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर पर जाकर कई सारे मिलिटेंट्स को मारना होता है। मिशन पर ये सभी गोली मारने की ऑर्डर्स मिलने का वेट करते हैं, पर अरुण ऑर्डर्स का वेट नहीं करता और वो सीधा अकेला अंदर घुस जाता है और मिलिटेंट्स के बेस में आकर वो एक एक करके सारे मिलिटेंट्स को मारने लगता है। फिर यहीं पर पता लगता है कि इन मिलिटेंट्स ने कई सारे लोगों को भी कैद करके रखा होता है। पूरी टीम उन सारे सिविलियंस को भी बचा लेती है और फिर इस तरह से इनका मिशन सक्सेसफुल होता है। इसके बाद अरुण अपनी पूरी टीम को लेकर दिल्ली आता है। दिल्ली में आकर वो सारी रिपोर्ट हाजिर करता है। फिर इसी सचिवालय के अंदर अरुण राशि खन्ना से मिलता है। इसका नाम प्रिया है और वह उसकी बीवी है। प्रिया अरुण की वाइफ होने के साथ साथ सचिवालय के अंदर एक सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के तौर पर काम भी करती है। अरुण, प्रिया और उनकी माँ तीनों एक साथ रहते हैं एंड वो तीनों एक साथ रहकर बहुत खुश हैं। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है प्रिया सचिवालय के अंदर आती है। यहीं पर सचिवालय के अंदर एक इन्फॉर्मेशन आती है कि अमृतसर रिपोर्ट के एक रनवे के ऊपर अभी अभी एक plane लैंड हुआ है। उस plane को कुछ पाकिस्तानी टेररिस्ट ने hijack कर लिया है एंड उनकी डिमांड है कि उनको 50 लाख रुपए दिया जाए और साथ ही साथ उनके वो साथियों को भी छोड़ दिया जाए जो इंडिया की जेलों में हैं। सचिवालय में जैसी ही खबर आती है, मिनिस्टर्स मिलकर ये डिस्कस करते हैं कि क्या उस plane के अंदर कोई वीआईपी है। तब उन्हें पता लगता है कि उस plane के अंदर इंडिया का सबसे बेस्ट न्यूक्लियर साइंटिस्ट है, जो कंट्री के लिए इंपॉर्टेंट है। plane का पायलट काफी स्मार्ट होता है। वो बोलता है कि इस plane का फ्यूल खत्म होने वाला है, plane को जल्दी से लैंड करना होगा। इसीलिए ये बोलकर पायलट ने अमृतसर के रनवे के ऊपर से plane लैंड कर दिया। ये सब डिस्कस करने के बाद मिनिस्टर्स ये बोलते हैं कि उनके पास ये अच्छा मौका है, plane भी रनवे पर खड़ा है, इसलिए हम लोग सभी लोगों के साथ साथ साइंटिस्ट को भी आराम से बचा सकते हैं। तभी यहाँ पर कहानी में ट्विस्ट आता है कि जो साइंटिस्ट है उसके साथ उसका सिक्योरिटी भी है। वो कोई और नहीं बल्कि अरुण है। अरुण अपने टीम को बुलाकर plane की चारों ओर फील्डिंग लगा देता है और वो ऑर्डर्स का वेट करते हैं, लेकिन मिनिस्टर अटैक करने के ऑर्डर्स नहीं देता।
इधर दूसरी तरफ plane के अंदर अरुण सोल्जर्स के plane में आने का वेट करने लगता है। जो plane के अंदर जो टेररिस्ट होते हैं वो एक एक करके सभी का पासपोर्ट देखने लगते हैं। तब उन्हें पता लग जाता है कि plane के अंदर जो साइंटिस्ट हैं वो एक बड़ा वीआईपी है, तो वो साइंटिस्ट को अपने कब्जे में ले लेते हैं और ये देखकर अरुण रुक नहीं पाता और वो टेररिस्ट के ऊपर अटैक कर देता है, क्योंकि उसे लग रहा है कि जल्द ही टीम आएगी। अरुण साइंटिस्ट के साथ कुछ सिविलियंस को plane के नीचे वाले वेयरहाउस में ले जाता है एंड वहां पर लाकर वो गेट को ओपन कर देता है ताकि सभी लोग plane से नीचे आ सके और रनवे के जरिए वहां से भाग सके। लेकिन इससे टेररिस्ट बहुत गुस्सा हो जाता है और पायलट को बोलता है कि plane को जल्द ही टेक ऑफ कर दो। कुछ टेररिस्ट अरुण पर हमला कर उसे कमजोर करते हैं, फिर भी वो सिविलियंस को बाहर निकालने की कोशिश करता है। टेररिस्ट उससे फाइट करने लगते हैं। तभी उनमें से एक टेररिस्ट अरुण को धक्का देकर plane के नीचे गिरा देता है। फिर plane टेक ऑफ हो जाती है और अरुण उसे मिस करता है। इसके बाद सरकार उनकी सारी डिमांड पूरी करती है और सबको बचा लेती है, लेकिन वो साइंटिस्ट को मार देते हैं। यह खबर मीडिया तक पहुंच जाती है और टीम का नाम खराब होता है कि वो एक वीआईपी को बचा नहीं पाए। इसके बाद अरुण पर इंक्वायरी बैठती है कि उसके जल्दबाजी में डिसीजन लेने की वजह से ये हुआ। पर अरुण अपनी साइड में कहता है कि अगर टीम को ऑर्डर दे देते तो ऐसा नहीं होता और सारी गलती सिस्टम की है, लेकिन उसे सस्पेंड कर देते हैं और साथ ही साथ पूरी yodha टीम को भी बंद कर दिया जाता है। अरुण अपनी बात पे कायम है कि इस पूरे मिशन के अंदर इसकी नहीं बल्कि सरकार और सिस्टम की गलती है। कुछ साल बीतने के बाद हमें अरुण दिखता है और वह किसी plane में घुसता है। वो एक एयर कमांडो बन गया एंड यहाँ पर वो अपनी ड्यूटी पर ही है। एयर कमांडो सिविल ड्रेस में है ताकि उसे कोई पहचान ना सके और जब कुछ गड़बड़ी होती है तो वो उसे हैंडल भी कर सके। उसकी ड्यूटी कहाँ लगी और से क्या क्या करना है ये सारे इन्फॉर्मेशन उसे फोन पर ही मिलती है। जब वो plane के अंदर बैठा होता है उसके 10 मिनट बाद ही उसे मैसेज आता है और जब वो मैसेज को ओपन करता है तब उसे ये तो नहीं पता लगता है कि वो मैसेज कहाँ से आया है, पर उसमें लिखा होता है hijack. वो कंफ्यूज हो जाता है। तभी और एक मैसेज आता है और उसमें तीन लोगों के नाम लिखे होते हैं। मैसेज में लिखा होता है कि इनको जेल से रिहा कर दिया जाए। दूसरी तरफ इंडिया पाकिस्तान के मसले कम करने के लिए एक इवेंट पर पीएम को इस्लामाबाद बुलाया जाता है। कुछ आतंकवादी इसके खिलाफ है क्योंकि अगर दोनों देशों में शांति हो गई तो उन्हें कश्मीर कभी नहीं मिलेगा। यहाँ इंडिया में बवाल मच गया है कि अरुण ने ही plane को hijack किया है। यहाँ अरुण plane में हाईजैकर को खोज रहा है पर उसे ढूंढ नहीं पा रहा। तो वह पायलट से जाकर कहने की कोशिश करता है कि वो plane को वापस मोड़ ले, पर यहाँ तो शॉर्ट हो जाता है। पायलट ने दूसरे पायलट को मार दिया और वो अरुण को बताता है कि उसने ही मैसेज किया था और उसी ने अरुण की ड्यूटी इस plane में न होने के बावजूद यही लगवाई ताकि मीडिया में बवाल बना सके कि अरुण ने plane hijack किया है। ये बंदा कोई पायलट नहीं बल्कि टेररिस्ट होता है और उनका प्लान होता है कि इस plane को उस बिल्डिंग में घुसा दे जहां इवेंट चालू है।
और वो उसे बताता है कि अब सब ऑटोमेटिक हो जाएगा और अरुण इसे रोक भी नहीं पाएगा। गजब टेक्नोलॉजी। अरुण उस टेररिस्ट को आड़े में ले लेता है और मार गिराता है। वो plane को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, पर plane के कोऑर्डिनेट सेट हो चुके हैं। तब वो नीचे वेयरहाउस में जाता है तो वहां उसे पता लगता है कि सारी गड़बड़ तो यहाँ है। वो उसे ठीक करने की कोशिश करता है, पर उसे तो plane उड़ाना भी नहीं आता। हालांकि plane तो उड़ रहा है, उसे लैंड करना है। तभी उसे वहां एक लड़की मिलती है और वो उसे बताती है कि उसे plane उड़ाना आता है और पहले वो कोऑर्डिनेट सही करने होंगे तभी वो उड़ा पाएगी, यानी लैंड कर पाएगी। अरुण plane के पावर सप्लाई को ही कट कर देता है, जिससे कोऑर्डिनेट बंद हो जाते हैं और लड़की plane उड़ाने लग जाती है। तभी दिशा की एंट्री हो जाती है, वो भी एयर होस्टेस है। वो अरुण को पीछे से ले लेती है और उसे बताती है कि वो भी टेररिस्ट दीदी है, पर दीदी को क्या पता वो इस बंदे के सामने चिरकुट है। अरुण उसे भी मार गिराता है। यहाँ सचिवालय में ये खबर पहुंच जाती है और मीडिया में भी पता चल जाता है कि अरुण हाईजैकर नहीं है। अरुण के सामने अभी नई मुसीबत आई है कि plane का फ्यूल कम है और इसके कारण उन्हें इस्लामाबाद में ही कहीं लैंड करना होगा। वो वहीं के एक नजदीकी सड़क पे plane को लैंड कर देते हैं और सबको बचा लेते हैं। वहां पर इवेंट में संदीप भैया आतंकवादी के रूप में बाहर आता है और वहां वॉयलेंस करने लगता है। अरुण को पता है कि उसकी बीवी भी वहां पर है तो वो उसे बचाने वहां जाता है। संदीप भैया को मारकर अपनी बीवी और उसके साथ साथ पीएम को भी सेफ बचा लेता है। फाइनली yodha टीम को वापस चालू कर देते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और सब्सक्रिप्शन फ्री है तो जल्द ही सब्सक्राइब करिए। Thank you.